लेकिन इसे कहते हैं दिल और दिमाग दोनों का इस्तेमाल करना। दिल की सुनिए जब आपको मंजिल का निर्णय करना, लेकिन रास्ता क्या नापेंगे उसके लिए दिमाग का इस्तेमाल। ऐसे ही बिना सोचे समझे मत कूद पड़िए।
हेलो गाइस, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का एक नया एपिसोड। मुझे बेहद खुशी है आप लोगों को बताते हुए कि आज एक बहुत ही अमेजिंग, इंस्पायरिंग और इन्फ्लुएंशियल ऑथर हमारे बीच में मौजूद हैं, जिनकी पहली ही novel Immortals of Meluha 2.5 million copies sold हुई और एक रिकॉर्ड इन्होंने इंडियन पब्लिशिंग हिस्ट्री में बनाया। आज तक आप इनकी किताबों से तो बहुत कुछ सीखते आए हैं कि आज हम लकी हैं कि आज हमें डायरेक्टली उनसे सीखने का मौका मिलेगा। So without any wait please welcome Amish Tripathi ji in our podcast. Thank you so much Amish ji for coming in our show. It really means a lot कि आपने जस्ट एक मैसेज मैंने भेजा और आपने उस पर रिप्लाई दिया, इतना प्रॉम्प्टली आपने समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि you chose this podcast.
नमस्ते योगेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने मुझे आमंत्रण भेजा और ये मेरा सौभाग्य है कि मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you, thank you so much. So Amish ji, हमारे जो ऑडियंस है उनके लिए, हालांकि लाखों लोग ऑलरेडी आपकी जर्नी जानते हैं, अगर आप शॉर्ट में शेयर कर सकें कि कैसे एक ऑथर जो आपके अंदर है वो कैसे जागा, कब आपको ये लगा कि मुझे इस डायरेक्शन में फुल फ्लेज आना है और वो भी फिक्शन में आना है, ये कब तय हुआ, कैसे आपने पहचाना किस डायरेक्शन में जाना चाहिए?
देखिए, ब-, मेरी जो सभी, सबसे पहली पुस्तक थी इमॉर्टल्स ऑफ मेलुहा, वो प्रकाशित हुई थी 2010 में, लेकिन अ, मैंने लिखना शुरू किया था करीब 2004-2005।
ओके।
अ, तो इसके पहले इमॉर्टल्स ऑफ मेलुहा के पहले मैंने कुछ भी का-, काल्पनिक, कुछ भी फिक्शन कभी नहीं लिखा था अपनी ज़िंदगी में। अ, स्कूल कॉलेज में मैं हरदम वो जो कहते हैं लेफ्ट ब्रेन किस्म का मैं बच्चा था। अ, तो, अ, तो आप कह सकते हैं अच्छा विद्यार्थी था मैं, I was a good student. Marks अच्छे आते थे। अ, ये, अ, बीएससी मैथमेटिक्स से किया मैंने सेंट जेवियर्स कॉलेज से, और फिर एमबीए किया आईआईएम कलकत्ता से। अ, तो मतलब वो पूरा जो पढ़ाकू टाइप जो स्टूडेंट होते हैं, थोड़ा सा खेलकूद भी करता था, बॉक्सिंग, जिम्नास्टिक्स। मेरा एक थोड़ा हल्का सा टूटा सा नोज है, आपने देखा होगा, हल्का सा टेढ़ा है, ओल्ड बॉक्सिंग इंजरी।
ओके।
लेकिन कभी कुछ क्रिएटिव नहीं करता था। अ, तो पढ़ाकू बहुत था, हाँ, खेलकूद करता था, कंपेटिटिव स्पोर्ट्स करता था। अ, लेकिन कभी मैंने कुछ अ, मतलब I had never created anything, any art ever. तो हमारा जो कॉलेज बैंड था आई I am Calcutta में, उसका मैं लीड सिंगर था, लेकिन कभी खुद मैंने म्यूज़िक क्रिएट नहीं किया। अगर कोई दूसरा दूसरा कंपोज करता था तो मैं गा देता था। अ, तो इसीलिए भाई मेरा तो मानना है कि सब शिव जी का आशीर्वाद है कि एक एक, एक बच्चा जिसने कुछ भी लक्षण नहीं दिखाए बचपन में कि कि वो क्रिएटिव भी हो सकता है, अचानक उसने इतनी लंबी पुस्तक लिख डाली और शिव जी की कृपा से पुस्तक इतनी चल भी पड़ी, उसके बाद भाई दस पुस्तकें लिख डाली और सब चल पड़ी हैं। तो सब शिव जी का आशीर्वाद है और मेरा हरदम ये मानना है कि भाई अगर मैं लिख सकता हूँ तो कोई भी लिख सकता है।
क्या बात है जी। सो फर्स्ट टाइम ये कब था, कैसे आपको ये ख्याल आया, मतलब कि इतना आ, इतना डिटेल्ड फिक्शन है और इतना मिथोलॉजी और फिक्शन को आपने इतना एक मॉडर्न वे में प्रेजेंट किया है, सो ये आइडिया आया कहाँ से? कोई कई बार हमें कोई तो एक्सटर्नल इंस्पिरेशन थी या फिर जस्ट अंदर से आया, कैसे ये इंस्पिरेशन कैसे आई, what was the root of the inspiration?
देखिए, शुरुआत तो हुई एक फ़लसफ़े से। मेरे परिवार और मैं, हम लोग टीवी प्रोग्राम देख रहे थे और कुछ पता चला हमें, शायद आप भी जानते हो उसमें, कि जो प्राचीन पर्शियंस जो थे, जो ज़ोरास्ट्रियंस, मतलब इस्लामिक पर्शियन नहीं, ज़ोरास्ट्रियन प्राचीन, जिनकी भाषा अवस्तन होती थी, बाद में फारसी बन गई जब उनका धर्मांतरण हो गया।
ओके,
तो जो प्राचीन पर्शियन थे उनके लिए गॉड्स को अहूरा कहा जाता था और जो एंटी गॉड्स या डीमंस थे उन्हें दैवा बुलाया जाता।
ओके,
हमारा जो जो भारतीय जो परंपरा रही है उसके एकदम विपरीत, कि हम लोगों में तो गॉड्स को देवा बुलाया जाता है और जो एंटी गॉड्स या डीमंस हैं उन्हें असुरा बुलाया जाता है।
यस,
और अवस्तन भाषा में स जो अक्षर है उसका उच्चारण नहीं किया जा सकता, स ह बन जाता है कई बार, इसलिए सिंधु हिंदू बन गया अवस्तन भाषा में, तो असुरा अहूरा बन गया। तो जब ये हमने एक टीवी प्रोग्राम में देखा तो परिवार में चर्चा चल गई कि भाई अगर प्राचीन भारतीय और प्राचीन पर्शियन एक दूसरे से मिलते तो शायद हम एक दूसरे को ईवल कह रहे होते, क्योंकि अगर हमारा भगवान आपका डीमन है और आपका भगवान हमारा डीमन है तो भाई आप तो ईवल ही होंगे। तो इसमें से सही कौन और गलत कौन?
और भाई एक नज़रिया तो देखने का ये है कि भाई दो अलग अलग पहलू हैं, इसमें से ये हम कैसे कह सकते हैं कि ये सही है ये गलत है? ज़िंदगी के दो अलग अलग पहलू हो सकते हैं।
राइट.
तो हमें क्या हक बनता है कि हम उन्हें ईवल बुलाएं और उन्हें क्या हक बनता है कि वो हमें ईवल बनाए? बस हमारा एक अलग नज़रिया है। तो अगर दोनों ईवल नहीं है, बस अलग अलग पहलू हैं, तो फिर ईवल क्या है? क्या ईवल इन ये जो जो मानवीय जो अपना जो पेटी राइवलरीज जो होती हैं इसके परे है? आ, क्योंकि ईवल तो हर किसी के लिए होता है।
राइट.
तो वो जो फलसफा जो था, ये एक प्रश्न था, उसका एक जवाब मेरे मन में आया दर्शन के द्वारा, एक फलसफा के द्वारा, an answer to this question कि what is evil. तो शुरुआत यहाँ से हुई, एक फिलोसफी डिस्कशन कि what is evil. और अगर इस फिलोसफी डिस्कशन को एक कहानी के द्वारा प्रस्तुत करना है तो भाई सबसे सबसे अहम नायक तो Destroyer of Evil महादेव ही हो सकते हैं।
Right. Beautiful. So this is how it started. Lovely.
एक प्योर फिलोसफी के द्वारा।
So आपका काफ़ी interest I think history, philosophy और स्पिरिचुअलिटी, ये तीनों ही चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा इंक्लाइंड आप लगते हैं।
हाँ, इन विषयों में रहा तो है। देखिए, मेरे बाबा जी, पिताजी के पिताजी काशी में पंडित थे, विश्वनाथ जी में, और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में पढ़ाया करते थे फिजिक्स और मैथमेटिक्स। तो परिवार में धर्म, हमारे शास्त्रों, सबका एक वातावरण, हम सब पले बड़े सबको पढ़ते हुए, अध्ययन करते हुए, क्योंकि हमारी शिक्षा प्रणाली तो आप जानते हैं योगेंद्र जी ऐसी है कि भाई हमारे हमारी संस्कृति के बारे में तो कुछ नहीं सिखाती है हमारी शिक्षा प्रणाली। हमारा हमारी शिक्षा प्रणाली का एक ही उद्देश्य है, पढ़ा लिखा के किसी तरह बच्चे को अंग्रेज बना दो बस। आ, हमारी खुद की, आप आप मानेंगे नहीं, मैं यूके में हूँ, यहाँ पे पाठशालाओं में, स्कूलों में अगर योगा सिखाया जाए तो और आसान होगा, बल्कि अगर भारत के स्कूलों में पढ़ाया जाए कि बेटा योगा सीख लो, यहाँ के स्कूलों में आराम से पढ़ा देते हैं योगा, कोई कठिनाई नहीं है। लेकिन भारत में बोलेंगे अरे ये गलत है, ये नहीं करना चाहिए। हमारे थोड़े, हमारी विचित्र एक, एक आधुनिक परंपरा बन गई है। शिक्षा प्रणाली में तो कुछ सिखाते हैं नहीं, तो मैंने परिवार से सीखा। खुशकिस्मती आप कह सकते हैं कि जिस परिवार में मैं जन्मा तो पला बड़ा ये सब सीखते हुए। और मेरे बाबा जी कहते थे कि जितना आप हमारे शास्त्रों को पढ़ोगे उतना ही ज़्यादा आप उदारवाद बन जाओगे, उतना ही ज़्यादा आप लिबरल बन जाओगे। तो हमारे शास्त्र मूल रूप से बहुत लिबरल।
Right.
दुख की बात है कि उसे उन्हें सिखाया नहीं जाता है हमारी शिक्षा। तो अगर अगर हमें बताना है, बच्चों को सिखाना है कि भाई औरतों की हक की इज्जत करनी चाहिए, हम या यार किसी अमरीकी उदाहरण को दे सकते हैं या हमारे खुद परंपराओं का उदाहरण दे सकते हैं। अगर हमें बताना है कि भाई जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनके उनके हक की इज्जत करनी चाहिए, तो अगेन हम कि यूरोपियन उदाहरण दे सकते हैं या खुद हमारे परंपरा का उदाहरण दे सकते हैं। और जब हमारी परंपरा का, अगर हम अपने बच्चों को बताएंगे कि अगर आप उदारवाद हो रहे हैं, आप किसी तरह से पश्चिमी नहीं हो रहे हैं, इनफैक्ट आप असली इंडियन बन रहे हैं, तो उसका तो और प्रभाव तो पड़ेगा ही।
राइट
मतलब तो ये परिवार से मैं सीखा और मैं ये बार बार कहता हूँ, हमारी शिक्षा प्रणाली में हमारे शास्त्र हमारे ज्ञान को सिखाना चाहिए।
राइट और इसमें I think जब आपने ओपन माइंडेडनेस की बात की यहाँ पे, तो I think जो क्वेश्चनिंग है, पावर ऑफ क्वेश्चनिंग है, वो भी हमारी इस कल्चर का एक बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा रहा है।
एकदम जी। हमारे हमारे जो पूर्वजों की जो भाषा थी वो वैदिक संस्कृत, उसमें ये जो अंग्रेजी शब्द है ब्लास्फेमी, उसका अनुवाद ही नहीं है। ब्लास्फेमी आप जानते हैं ना, ब्लास्फी का ब्लास्फेमी का मतलब अगर आपने भगवान पे प्रश्न उठा ली,
राइट
और आधुनिक मतलब वेस्ट में कहा जाता है कि भाई ये बहुत बुरी बात है, ये नहीं करना चाहिए।
राइट
लेकिन हमारे पूर्वज मान, मानते थे कि भाई हर किसी पे आप सवाल उठा सकते हैं, क्यों नहीं उठा सकते? हाँ, विनम्रता से उठाएं, मैनर्स के साथ उठाएं, लेकिन हाँ, और क्योंकि ब्लास्फेमी कॉन्सेप्ट ही नहीं था तो शब्द का अनुवाद ही नहीं था, मतलब संस्कृत में वो शब्द था ही नहीं, वैदिक संस्कृत।
और there should be an intention to learn. Right right. In fact even Mahabharat को भी देखें तो Arjun, even if Krishna is God, he is asking, right, वो पूरा क्वेश्चन कर रहा है वहाँ पे, and instead of getting frustrated he is patiently answering as well.
Correct. और और अठारहवें अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते भी हैं कि भाई I have given you knowledge most profound, अभी आप खुद अपना विवेक का इस्तेमाल कीजिए, अपने मन का इस्तेमाल कीजिए और खुद अपने निर्णय लीजिए, और जो भी कॉन्सिक्वेंस होगा उसे।
ब्यूटीफुल. सो एक चैलेंज मैं कई बार uh, देखता हूँ कि आप uh, एक मॉडर्न वे में प्रेजेंट कर रहे हैं, नए पर्सपेक्टिव प्रेजेंट कर रहे हैं, तो कई बार एक एक क्रिएटिव लिबर्टी और एक जो हिस्ट्री है, जो ऑथेंटिक हिस्ट्री है, उसके बीच में कई बार वो गैप आ जाने का चांस रहता है। तो आप उसको कैसे मैनेज करते हैं? How do you balance that कि वो ऑथेंटिसिटी भी रहे और उसके अंदर एक नया मॉडर्न शेप भी आ जाए, तो वो आप कैसे मैनेज करते हैं अपने कैरेक्टर्स को जब आप डिफाइन करते हैं, या फिर उनके कैरेक्टर्स, उनके बिहेवियर्स और उनके actions, how do you manage that?
योगेंद्र जी देखिए सबसे पहली बात तो जब मैंने जैसा मैंने आपको कहा, मेरी कहानियाँ, मेरा मानना है कि शिव जी का आशीर्वाद बस आते हैं। मैं मैं ये नहीं मानता कि ये मेरी रचना है, मैं क्रिएट नहीं कर रहा हूँ। वो एक बड़ा एक एरोगेंट स्टेटमेंट होगा कि मैं क्रिएट कर रहा हूँ, मैं कौन होता हूँ? शिव जी का आशीर्वाद आता है, जैसे आशीर्वाद आता है मैं लिख रहा हूँ। लेकिन दूसरी बात है, मैं ये कहूँगा और मैं दिल से ये कह रहा हूँ कि हमारे भारत देश में अगर आप एक अलग इंटरप्रिटेशन भी लगा लें लेकिन इज्जत के साथ करें, तो जो इज्जत जो आपके पुस्तक में या चित्रपट में, फिल्म में, म्यूजिक में, जिसमें भी अगर वो झलकेगी, वो दिखेगी, तो भारतीय जो आम आदमी है उसे समझते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं।
सो ट्रू।
जैसे आप देखेंगे, मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूँ कि जो नाइनटीन एटीज़ टेलीविजन सीरियल है उसमें कई बदलाव किए गए ओरिजिनल वाल्मीकि रामायण की तुलना में।
जी बिल्कुल।
तो टेलीविजन सीरियल में लक्ष्मण रेखा का you know को दिखाया गया, दर्शाया गया, लेकिन ओरिजिनल वाल्मीकि रामायण में लक्ष्मण रेखा नहीं है, लक्ष्मण रेखा का जिक्र नहीं है। आ, आप देखेंगे हमारे भारत देश में उत्तर भारत में मानते हैं कि कि भगवान कार्तिक कुमार हैं, कि, कि शादी नहीं हुई है, लेकिन दक्षिण भारत में मानते हैं कि भगवान कार्तिक की शादी हुई है और दो दो बीवियां, वल्ली जी और सेना जी। तो अलग-अलग ऐसे मान्यताएं हैं पूरे भारत। और अगर एक आधुनिक आपको एक आर्टिस्टिक इंटरप्रिटेशन भी दे कि अगर आप किसी बॉलीवुड प्रोड्यूसर के पास जाएं और आप उसे कहें कि भाई आप ऐसी पिक्चर बनाइए जहाँ पे जो आपके जो मुख्य नायक जो हैं वो एक शिवलिंग के बेस को तोड़ेंगे, फिर शिवलिंग को कंधे पे उठाएंगे उठाएंगे और फिर उसके साथ चलेंगे, फिर उसे एक वाटरफॉल के नीचे रख देंगे, आ, तो बॉलीवुड प्रोड्यूसर आपको कहेगा पा, पागल हो गए क्या, ये तो मतलब ये ये पिक्चर कभी नहीं चलेगी। लेकिन राजा मौली जी के हाथ में ऐसा ही एक सीन हमारे पूरे इंडियन फिल्म में सबसे एक आइकॉनिक सीन बन गया है।
बाहुबली में
क्यों? क्योंकि जो श्रद्धा जो है उसमें झलक रही है। आ, और वो जो जो नायक जो था वो कर रहा था अपनी माँ को दिखाने के लिए कि रुद्राभिषेकम हर क्षण होता रहे। तो देखिए, आप कह सकते हैं सीन अलग है, लेकिन राजा मौली जी सब जानते हैं, वो खुद एक उपासक हैं, एक श्रद्धालु हैं। जब उनके उनके मन से, उनके हाथ से एक सीन एक एक शूट किया जाता है, सबको पसंद आता है, क्योंकि उसमें वो श्रद्धा झलकनी चाहिए। तो अगर आप श्रद्धा के साथ लिख रहे हैं और सब जानते हैं कि भाई आप कोई कमर्शियल नहीं कह रहा है, आप खुद श्रद्धालु, फिर वो दिखेगी और कुछ कंट्रोवर्सी नहीं होती है। और योगेंद्र जी, मैं बारह साल से मैं पुस्तकें लिख रहा हूँ। शिव जी की कृपा से करीब सत्तर लाख प्रतियां मेरी पुस्तकों की बिक चुकी हैं। तो कुछ मतलब सीक्रेट नहीं है, सीक्रेट नहीं है मेरी पुस्तकें। लेकिन आप गूगल कर सकते हैं, आपको एक कंट्रोवर्सी नहीं मिलेगी, एक कंट्रोवर्सी नहीं मिलेगी।
क्या बात है, beautiful,
क्यों? क्योंकि मैं मैं श्रद्धा के साथ लिखता हूँ और पाठकों को वो दिखता है।
beautiful. The conviction, power of conviction is so important. Like आप प्रेजेंटेशन कैसा भी कर दें,
कि श्रद्धा होनी चाहिए, कन्विक्शन से ज़्यादा श्रद्धा होनी चाहिए। मैं मैं खुद उपासक हूँ, देखिए ओम नमः शिवाय कड़ा पहनता हूँ मैं, रुद्राक्ष माला पहनता हूँ।
<laughs>
अगर अगर कोई अगर श्रद्धा है तो वो दिखेगी। और कई बार योगेंद्र जी ये दुख की बात है, आप जानते भी हैं, आप भी मीडिया जगत में इसका बुरा मत मानिए, लेकिन आप जानते हैं कई आर्टिस्ट खुद कंट्रोवर्सी खड़ी करते हैं मार्केटिंग के लिए।
राइट, यस, ट्रू,
दुख की बात है, अपने मीडिया मित्रों के साथ मिलके खुद कंट्रोवर्सी खड़ी करते हैं। कि अगर आपको कंट्रोवर्सी के बिना आपको बेचना है तो बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है।
यस, so true,
कंट्रोवर्सी में अपने आप ये बिक जाता है। लेकिन अगर आप आपके मन में ये हो कि नहीं, मेरी श्रद्धा है हमारे देवी देवताओं के प्रति, मैं कंट्रोवर्सी के साथ नहीं बेचूंगा, अगर नहीं बिके तो कोई नहीं, लेकिन अगर पुस्तक बिकेगी तो सही तरीके से बिकेगी, तो भी कंट्रोवर्सी नहीं होती। कई बार आप जानते हैं आर्टिस्ट खुद कंट्रोवर्सी खड़ी करते हैं, आप जानते
करते हैं, यस, बिल्कुल बिल्कुल होता है। सो बट आपने सिर्फ एक फेथ और उसी से ही आ, रास्ता बनाया, जैसा आपने कहा कि एक ब्लेसिंग जो होती है और एक राइट इंटेंशन के साथ आपने किया तो सभी एक हारमोनी में एक्सेप्टेंस आ रही है। अभी जैसे रिसेंटली जो मूवी है आई है अभी, जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज हो रही हैं, राइट, सो आपने देखी है वो? <laughs>
ना, ना मैं लंदन में हूँ तो यहाँ पे देखने का
यहाँ पर रिलीज़ नहीं हुई क्या? सो आई थिंक जो आदि पुरुष पे जो इतना ज़्यादा चल रहा है, मैंने भी देखी नहीं है, बट आई थिंक कहीं ना कहीं लोगों की जो श्रद्धा है उस पर कहीं ना कहीं लग रहा है उन्होंने मॉडर्न करने का प्रयास किया है, बट कहीं ना कहीं वो जो आपने बहुत ब्यूटीफुली रखा है कि क्रिएटिविटी को लोग एक्सेप्ट करने के लिए रेडी हैं, मगर वो श्रद्धा मिसिंग नहीं होनी चाहिए कि वो मिसिंग पार्ट नहीं होना चाहिए। आपने अपने बुक्स में कई बार बड़ी self-discovery और मीनिंग और इन सब पे काफ़ी आप बात करते हैं। सो नए यंगस्टर्स के लिए जो आज कई बार अपना लाइफ में मीनिंग ढूंढ रहे हैं, पर्पस ढूंढ रहे हैं कि मुझे किस चीज़ से मीनिंग मिलेगा, तो what you have to say on that, how they can find meaning in life and is there a process, कोई सेल्फ कंटेम्पलेशन या रिफ्लेक्शन, कैसे कोई अपना पर्पस से अलाइनमेंट में आ सकता है इन योर व्यू?
योगेंद्र जी, मेरा मानना है मैं फिर शिक्षा प्रणाली पर आऊँगा कि क्या होता है कि हमारी शिक्षा प्रणाली हमें सिर्फ हुनर सिखा रही है, लेकिन जीवन के निर्णय कैसे लें, जिए कैसे, वो नहीं सिखा।
जी। राइट।
हमारी जो पुरानी शिक्षा प्रणाली जो थी, जो अंग्रेज़ों के पहले जो थी, हमारे जो गुरुकुल थे, पाठशाला थे, और हर हर गांव के लिए सब जगह थे, और हमारे बड़े तो विश्वविद्यालय भी थे, नालंदा, तक्षशिला, आप जानते हैं सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय तो हमारे भारत में।
जी।
तो वो आपको हुनर भी सिखाते थे, लेकिन जिए कैसे वो भी सिखाते। आजकल क्या हो रहा है, सिर्फ हुनर सिखाया जा रहा है, अ, जीवन के निर्णय लेने में कुछ मतलब वो वो ट्रेनिंग नहीं होती। तो क्या होता है कि ऐसा होता है कि आप बच्चे के हाथ में आप एक एक पिस्तौल थमा देते और वो शायद अपने आप को ही ना मतलब इंजर कर दे।
राइट।
तो मेरा मानना है कि जीवन के निर्णय कैसे लें, क्योंकि जीवन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। इसे ऐसा नहीं किया जा सकता कि भाई ये दस सिंपल रूल्स हैं, ये दस कानून हैं, इसे मान लो तो फिर कुछ नहीं होगा। जिंदगी बहुत कॉम्प्लिकेटेड।
राइट।
जैसे एक तरह से कहा सकता है कि अहिंसा परमो धर्म, हम आम इंसान हैं, हमें हाथ में कानून कानून को हाथ में लेने का हमारे पास कोई हक नहीं है।
जी। जी।
लेकिन अगर सीमा पे कोई तैनात कोई कोई सोल्जर है, कोई सैनिक है, तो उसे थोड़ी कह सकते हैं अहिंसा परमो धर्म।
राइट।
और अगर हम आम नागरिक भी हैं, अगर हम चार मित्र कहीं जा रहे हैं और हम देख रहे हैं कि किसी महिला के ऊपर कोई कोई दुष्ट कुछ प्रहार कर रहा है, कुछ कर रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए? क्या हम पीछे बैठे रहें कि नहीं अहिंसा परमो धर्म, या जाके अपना धर्म निभाना चाहिए और लड़ना चाहिए वहाँ महिला को बचाने के लिए?
राइट. ट्रू.
हर सिचुएशन में क्या निर्णय लेना चाहिए, इसका विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए। हमें ट्रेनिंग मिलनी चाहिए, फलसफे सीखने चाहिए। और ये हमारे पूर्वज हमें सिखाते थे।
Right.
कैसे सिखाते थे? रामायण और महाभारत के द्वारा। रामायण और महाभारत में हमें जीवन शैली सिखाई जाती, लेकिन आजकल सिखाते नहीं है बच्चों को भी। और बच्चों को क्या दोष है, हम माँ बाप खुद सिखा नहीं रहे, आ, तो बच्चों की क्या गलती है? और बच्चों ये मोबाइल फ़ोन में पता नहीं क्या क्या देख रहे हैं सोशल मीडिया पे। मैं सोशल मीडिया का विरोध नहीं कर रहा, लेकिन अगर सिर्फ वही देख रहे हैं चौबीस घंटे, तो बेचारे बच्चे क्या सीखेंगे कि जीवन के निर्णय कैसे लिया जाए।
राइट.
तो और हमारे जो मतलब जो हमारी जो धरोहर है, सब पे जो है, ये पूरा एक लाइब्रेरी है। फर्स्ट स्टैंडर्ड रामायण महाभारत, पूरा ग्रेजुएशन कोर्स है, लेकिन फर्स्ट स्टैंडर्ड रामायण महाभारत, कम से कम रामायण महाभारत तो हर किसी को सिखाना चाहिए, ताकि हम सीख, क्योंकि हर जो उदाहरण वहाँ पे होता है हम सीखते हैं कि डिफरेंट सिचुएशंस में अगर हम ऐसा निर्णय लें तो भाई अपसाइड क्या है, डाउन साइड क्या है, और अब फिर हम खुद अपने निर्णय और जो भी होगा कॉन्सिक्वेंसेज उसे भुगते हैं।
ब्यूटीफुल. सो आप क्या कोई टेम्पलेट यूज़ करते हैं जब भी आप कोई डिसीजन लेते हैं? सो, कई लोग कहते हैं दिल की सुनो, कोई कहते हैं मन की सुनो, कि कोई फीलिंग्स पे बेस होकर डिसीजन लेते हैं, कुछ लोग लॉजिक पे लेते हैं, इमोशन पे लेते हैं। So what is your way of making choice that if you have to make a choice in your life, so what factors you consider? It's like you follow your heart or mind or you create a balance.
Yogendra ji, सबसे पहले तो हमें खुद को समझना पड़ेगा, नो दाई सेल्फ, ठीक है।
True.
जैसे अगर रामायण महाभारत में देख लें, प्रभु श्री राम आ, मर्यादा पुरुषोत्तम के एक उदाहरण, प्रभु श्री कृष्ण एक अलग उदाहरण, भगवान शिव एक अलग उदाहरण है, और हम सबसे देवी जो है वो एक अलग उदाहरण है, हम उन सबसे सीख सकते हैं। तो प्रभु श्री राम से हम सीख सकते हैं कि अगर कोई मर्यादा के पथ पर चल रहा है, ऑलवेज फॉलो लॉज, भाई इसमें स्ट्रेंथ्स क्या हैं और चैलेंजेस क्या हैं। पारिवारिक जीवन में कठिनाइयाँ आ सकती हैं, लेकिन हाँ अगर आप एक ऐसे लीडर हैं तो सदियों तक लोग आपको याद रखेंगे। और अगर भगवान श्री कृष्ण की तरह जी रहे हैं, उनसे अगर सीख रहे हैं, तो ये एक अलग उदाहरण है। अर्जुन से सीख रहे हैं, तो सब ये जो कैरेक्टर्स हैं इन्हें हमें सीखने को मिलता है। और इसीलिए हमें बताया जाता है कि इतने प्रकार के देवी देवता हैं कि हमें खुद ढूंढना है कि हम किस रास्ते पर चलना चाहते हैं। जैसे अगर मैं आपको बता दूं, कोई कोई इंसान ऐसा होगा जिसे सिर्फ दिल की सुननी, कोई इंसान ऐसा होगा जिसे सिर्फ मन की सुननी है। अबे मैं कौन होता हूँ उन्हें बोलने वाला कि भाई मन जो मन की सुन रहा है, नहीं तुम मन की मत सुनो, दिल की सुनो।
Right.
करेक्ट। हमें खुद अपने आप को समझना पड़ेगा और फिर निर्णय लेना पड़ेगा, और ये समझना पड़ेगा कि जो भी निर्णय लेंगे इसके कॉन्सिक्वेंसेस पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकते हैं, और हमें खुद मैनेज करना है। जैसे मेरा मानना है, मैं जो भी डिसीजन लेता हूँ दिल और दिमाग दोनों का इस्तेमाल कर, मेरा मानना है कि जो डेस्टिनेशन जो है, जो मंजिल जो है, वो मेरा दिल निर्णय करे, लेकिन जो रास्ता मैं नापूंगा उस तरफ, वो उसके लिए मैं अपने दिमाग का इस्तेमाल करूंगा। जैसे उदाहरण अगर मैं आपको दे दूं, मैंने पहली दो पुस्तकें अपनी नौकरी के साथ लिखी जब मैं बैंकिंग की नौकरी कर रहा था। तो मैंने एक लॉन्ग टर्म लक्ष्य बना लिया था कि भैया मुझे लेखक बनना है, ठीक है। लेकिन अगर बिना सोचे समझे मैं कूद पड़ता, अपने बॉस को जाके लात मारता कि भाड़ में जाओ, मैं लेखन शुरू कर रहा हूँ, और जब महीने के अंत में पगार नहीं मिलती तो मैं क्या करता फिर।
True.
और पहली जो मेरी पुस्तक थी वो तो कई साल तक रिजेक्ट करती रही, मैंने खुद सेल्फ पब्लिश किया तो पैसा तो कुछ होता नहीं, और माँ बाप का तो आशीर्वाद है, जायदाद कुछ नहीं है मेरे पास, तो जिंदगी कैसे जीता मैं।
पहला बुक आपने खुद पब्लिश किया था, it was a self published book.
Self publish की थी मैंने अपनी पहली पुस्तक।
Wow.
मैं क्या कह रहा हूँ कि मैंने निर्णय ले लिया था, मेरे दिल ने निर्णय निर्णय ले लिया था कि मुझे लेखक बनना है, लेकिन रास्ता क्या नापूंगा उसके लिए मैंने दिमाग का इस्तेमाल किया कि पहली दो पुस्तकों के लिए आ, मतलब दूसरे पुस्तक के प्रकाशन तक मैंने नौकरी से इस्तीफा नहीं दी।
जब दूसरी पुस्तक प्रकाशक प्रकाश प्रकाशित हो गई और मेरा रॉयल्टी चेक मेरे सैलरी से आगे हो गया, तभी मैंने नौकरी से इस्तीफा दिया। तो आप कह सकते हैं मैंने दिमाग का इस्तेमाल लेकिन वो पाँच छः साल तक मैं अपने बैंकिंग की नौकरी भी कर रहा था और लेखन भी कर रहा था, तो मतलब काम तो काम से मैं डूब रहा था तब। लेकिन इसे कहते हैं दिल और दिमाग दोनों का इस्तेमाल करना। दिल की सुनिए जवाब को मंजिल का निर्णय करना, लेकिन रास्ता क्या नापेंगे उसके लिए दिमाग का इस्तेमाल। ऐसे ही बिना सोचे समझे मत कूद पड़िए।
So beautifully explained, like lovely means you know हम कई बार कहते हैं कि रिस्क और कैलकुलेटेड रिस्क में अंतर क्या है, कि सपोज कि शेन वॉर्न बॉलिंग कर रहा है और इस पर अगर सचिन स्टेप आउट करने का सोचता है तो वो एक कैलकुलेटेड रिस्क है, क्योंकि वो बहुत सारे पैरामीटर सोच रहा है कि फ्लाइट कितनी है, स्पिन कितनी है, सब।
मेरा ये है।
और इसी बॉल पे अगर भज्जी आगे बढ़ के मार रहा है तो वो रिस्क है
<laughs> तो, तो उसका तो भाई बल्ला घुमाओ देखेंगे क्या होता है।
क्योंकि उसने कुछ नहीं देखा। यस। <laughs> सो बहुत ही आपने एक बहुत प्यारा क्रक्स दे दिया कि मंजिल के टाइम पे तो हार्ट की सुने, लेकिन रास्ता बनाते समय ब्यूटीफुल.
क्योंकि देखिए अगर आप मंजिल में अपने दिल को दबा देंगे तो ये जिंदगी भी कोई जिंदगी है।
राइट, true,
तो मंजिल के लिए दिल की सुनिए, रास्ता के लिए दिमाग।
लवली.